त्योहारी मौसम में खाद्य तेल की बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने के प्रयासों के बीच केंद्र ने सोमवार को कहा कि उत्तर प्रदेश ने खाद्य तेलों के भंडारण की सीमा को अधिसूचित कर दिया है और कई अन्य राज्य जल्द ऐसा करेंगे। खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने सोमवार को विभिन्न राज्यों के प्रतिनिधियों के साथ वर्चुअल बैठक के दौरान खाद्य तेलों के लिए स्टॉक सीमा की स्थिति की समीक्षा की। खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने बताया है कि बैठक में करीब तेईस राज्यों ने हिस्सा लिया। उत्तर प्रदेश ने पहले ही खुदरा विक्रेताओं, थोक विक्रेताओं, थोक उपभोक्ताओं और रिफाइनर जैसी विभिन्न श्रेणियों के लिए स्टॉक रखने की सीमा को अधिसूचित कर दिया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने विभिन्न अंशधारकों के लिए एक से पच्चीस टन की सीमा में स्टॉक रखने की समय सीमा तय की है और इसे बारह अक्टूबर को अधिसूचित किया गया। उन्होंने कहा कि राजस्थान, गुजरात और हरियाणा खाद्य तेलों के लिए स्टॉक सीमा अधिसूचित करने के लगभग अंतिम चरण में ही है। खाद्य सचिव सुधांशु पांडे के मुताबिक नौ अन्य राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों ने पुष्टि की है कि उन्होंने भंडारण सीमा तय करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। ऐसे राज्यों में महाराष्ट्र, ओडिशा, केरल, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, त्रिपुरा और चंडीगढ़ शामिल हैं। बाकी राज्यों ने भी स्टॉक सीमा तय करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने बैठक को बहुत सकारात्मक बताते हुए कहा कि हमें उम्मीद है कि अगले कुछ दिनों में अधिकांश राज्य उपभोक्ताओं की संवेदनशीलता को ध्यान में रखते हुए स्टॉक सीमा संबंधी आदेश जारी करेंगे और उसे लागू भी करेंगे। उन्होंने कहा कि राज्य स्वयं इस विषय के महत्व को समझते हैं और इसलिए इसे बहुत सख्ती से आगे बढ़ा रहे हैं। राज्यों द्वारा स्टॉक रखने की सीमा लागू होने के बाद खाद्य तेल की कीमतों में और कितनी गिरावट की संभावना है, इस पर खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने कहा कि घरेलू बाजार में विभिन्न खाद्य तेलों में पहले ही सात से आठ रुपए प्रति किलोग्राम की गिरावट आ चुकी है। उन्होंने कहा कि अब खरीफ की दो फसलें soyabean और मूंगफली आ गई हैं और वहां भी कीमतों में काफी कमी आई है। उन्होंने कहा कि मैं इस बारे में अटकलें नहीं लगाना चाहता कि इससे कितनी कमी होगी, जो तय किया गया है उसे हम बहुत सख्ती से लागू करेंगे। उनका कहना है कि बाजार की ताकतें कीमतों को तय करेंगी। उन्होंने जोर देकर कहा कि यदि पर्याप्त स्टॉक उपलब्ध हो और उसे बाजार में जारी किया जाए तो कीमतें कम होने लगेंगी। मूंगफली और soyabean की फसल पिछले साल की तुलना में बेहतर है और इसलिए कीमतों में गिरावट आ रही है। उनके मुताबिक खाद्य तेलों की घरेलू मांग बढ़ रही है और जिसके चलते सितंबर में देश के खाद्य तेल आयात में भी वृद्धि हुई है। ये मुख्य रूप से कोविड स्थिति के बेहतर होने, बाजारों के खुलने और होटल उद्योग में सामान्य कामकाज शुरू होने के कारण है। केंद्र खाद्य तेलों की कीमतों और उपभोक्ताओं को इसकी उपलब्धता की बारीकी से निगरानी कर रहा है। सभी राज्यों और खाद्य तेल उद्योग संघों के साथ बातचीत के आधार पर सरकार द्वारा पहले ही विभिन्न कदम उठाए जा चुके हैं। Bureau report, Market Times T V.